सो आज का शुरुआत करते हैं Current Affairs के पहले क्वेश्चन से कि 2024 में पृथ्वी घूर्णन दिवस मनाने का विषय क्या है। सो विषय है हमारे ग्रह की गतिविधि की खोज का सम्मान करना। विषय आप याद रखना, हमारे ग्रह की गतिविधि की खोज का सम्मान करना। हर साल 8 जनवरी को पृथ्वी घूर्णन दिवस मनाया जाता है। यह विशेष दिन पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने की महत्वपूर्ण खोज को स्वीकार करने के लिए समर्पित है। 2024 में पृथ्वी घूर्णन दिवस मनाने के लिए जो चुनी गई थीम है हमारे ग्रह की गति की खोज का सम्मान करना। यह आपको टैगलाइन थीम का याद रखना है, हमारे ग्रह की गति की खोज का सम्मान करना। सेकेंड क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने योग्यश्री नामक एक व्यापक सामाजिक कल्याण योजना शुरू की है? सो पश्चिम बंगाल ने। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने हाल ही में योग्यश्री सामाजिक कल्याण योजना शुरू की है, जिसका उद्देश्य है राज्य में जो एससी और एसटी स्टूडेंट हैं उनको मुफ्त प्रशिक्षण मॉड्यूल प्रदान करना। यह पहल इन छात्रों को प्रवेश और प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करने पर केंद्रित है, जो कि शैक्षिक सशक्तिकरण के लिए सरकार की प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करता है। योगश्री जो योजना है पूरे पश्चिम बंगाल में 50 प्रशिक्षण केंद्रों की स्थापना, प्रतिस्पर्धी परीक्षाओं पर विशेष जोर देने के साथ एससी एसटी छात्रों के लिए मुफ्त प्रशिक्षण प्रदान करना शामिल है। इसके अलावा 46 केंद्र सरकारी नौकरियों को सुरक्षित करने और सिविल सेवाओं में कैरियर बनाने के इच्छुक लोगों के लिए समान अवसर प्रदान करेगा। काफ़ी महत्वपूर्ण योजना है, याद रखना। योग्यश्री योजना है जो कि कॉम्पिटिटिव Exam, एग्ज़ाम्स के लिए एक अच्छा अवसर देगा। किन के, जो कि एस सी एस टी समुदाय से जो छात्र आते हैं। तो याद रखना राज्य का नाम, क्या इसका मोटिव है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, उत्तरी ग्रीनलैंड में पाए जाने वाले मांसाहारी कृमि की नई खोज गई प्रजाति का नाम क्या है, जिसे हाल ही में वैज्ञानिकों ने आतंकवादी जानवर नाम दिया है? सो नाम इसका है फियरबिस्ट कोपरी। याद रखना, फियरबिस्ट कोपरी। वैज्ञानिकों ने हाल ही में उत्तरी ग्रीनलैंड में मांसाहारी कृमि की एक नई प्रजाति की जीवाश्म को उजागर करके खोज की है, जिसे उपयुक्त नाम तिमोरे वेस्टिया क्रोपी या आतंकवादी जानवर नाम दिया है। यह प्राचीन जीव अपने समय के दिग्गज थे और खाद्य श्रृंखला के शीर्ष के निकट एक महत्वपूर्ण स्थान रखते थे, जो कि आधुनिक महासागरों के कुछ शीर्ष मांसाहारी जीवों जैसे कि कैम्ब्रियन काल के दौरान शार्क और सील के महत्व को तुलनीय था। ओके, तो याद रखना फियरबिस्ट कोपरी नाम।
क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में खबरों में रहे उष्णकटिबंधीय चक्रवात अल्वारो का संबंध किस क्षेत्र से है? तो मेडागास्कर। उष्णकटिबंधीय चक्रवात अल्वारो ने 1 जनवरी 2024 को इस क्षेत्र में टकराते हुए दक्षिण पश्चिम मेडागास्कर पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। यह दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में 2023-24 के दौरान पहला कड़ा बड़ा चक्रवात प्रभाव था। चालू सीजन जो कि अक्टूबर के अंत से मई तक चलता है, इस क्षेत्र में अभूतपूर्व चुनौतियां पेश की। इसमें चक्रवात अल्वारो नवीनतम विनाशकारी शक्ति। तो याद रखना मेडागास्कर वो जगह है, चक्रवात का नाम है अल्वारो, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हाल ही में कौन सा संरक्षित क्षेत्र खबरों में था क्योंकि लुप्तप्राय हाग हिरन पहली बार यहाँ देखा गया है? सो राजाजी टाइगर रिजर्व। हाग हिरन जो पहले राजाजी टाइगर रिजर्व में दर्ज नहीं किया गया था, हाल ही में वहाँ पाया गया है, जो कि एक महत्वपूर्ण खोज है। अपनी एकांत प्रकृति के लिए जाने जाने वाला यह कभी-कभी छोटे समूहों में भोजन करता है, जब खुले में मैदान में भोजन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है। हाग हिरण को आईयूसीएन द्वारा लुप्त प्राय के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची फर्स्ट के तहत सूचीबद्ध किया गया है। राजाजी टाइगर रिजर्व में नई उपस्थिति इसके लिए निरंतर निगरानी और संरक्षण प्रयासों के महत्वपूर्ण प्रकाश डालती है। तो याद रखना हाग हिरण। और हाँ, इसके जो फीमेल हाग हिरण होती हैं उनमें सींग बहुत ही सीमित और बहुत छोटे होते हैं, उनकी साइज़ भी मेल के अपेक्षा छोटी होती, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अब कुछ विषय हैं जिसको थोड़ा सा विस्तार से जान लेते हैं। सो डेनमार्क ने भारत के साथ ग्रीन फ्यूल अलायंस लॉन्च किया है, ठीक है। सो डेनिश सरकार ने ग्रीन फ्यूल अलायंस के लॉन्च की घोषणा की है, जो कि एक रणनीतिक पहल है जिसका उद्देश्य स्थायी ऊर्जा समाधान क्षेत्र में डेनमार्क और भारत के बीच सहयोग को बढ़ाना है। यह एक नई साझेदारी स्वच्छ हाइड्रोजन जैसे हरित ईंधन के विकास को बढ़ावा देना चाहती है। साथ ही इसका मकसद दोनों देशों को कार्बन तटस्थता तक पहुँचने में अपने साझा लक्ष्य को आगे बढ़ाने में मदद करना है। तो as a one day exam या प्रीलिम्स के Exam के लिए बस आप इतना याद रखना कि किसी ने पेशकश की है ग्रीन फ्यूल अलायंस के लिए, तो वह है डेनमार्क। ओके, तो भारत और डेनमार्क के बीच में यह एग्रीमेंट हुआ है, घोषणा किया गया, तो आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट टॉपिक है भारत के सबसे समुद्री लंबे समुद्री पुल अटल सेतु या मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का उद्घाटन शुक्रवार जो कि 12 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। चर्चा का विषय बना हुआ है, तो इसके बारे में कुछ ऑब्जेक्टिव हैं उसके बारे में जान लेते हैं। सो इस पुल को हर दिन लगभग सत्तर हज़ार वाहनों को समायोजित करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जो कि मुंबई में सेवरी को नवी मुंबई के चिरले से जोड़ता है। ये जगह है आपको याद रखना है सेवरी से चिरले। ओके, इस जगह को याद रखना है, यहाँ से मैटर पूछा जा सकता है कि कहाँ से कहाँ तक ये जोड़ेगा। तो भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल कौन सा है? तो अटल सेतु। ओके, अटल सेतु कहाँ स्थित है? तो मुंबई में सेवरी से नवी मुंबई चिरले तक, क्योंकि इन्हीं को जोड़ रहा है। अटल सेतु की लंबाई कितनी है? तो 21.8 किमी है। अटल सेतु के निर्माण के लिए किस अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी से मदद मिली है? तो जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी से। ओके, नेक्स्ट विषय है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 रिपोर्ट आई है। तो 2024 हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का जो स्थान है वो 80 नंबर का है। भारत का पासपोर्ट बासठ देशों तक वीजा मुक्त पहुंच का पहुंच को आसान बनाता है। तो ये भी कैटेगरी याद रखना है कि जो इंडिया का पासपोर्ट है टोटल 62 कंट्री में वीजा मुफ्त हम बस पासपोर्ट के बल पर आना जाना कर सकते हैं। भारत उज्बेकिस्तान के साथ 80 नंबर पर है। तो याद रखना भारत के साथ साथ जो रैंकिंग है उज्बेकिस्तान का ही भारत के समान रैंकिंग है। पिछले वर्ष भारत का स्थान पचासवें नंबर पे था। भारत के पासपोर्ट के साथ थाईलैंड, इंडोनेशिया, मॉरिशस, श्रीलंका, मालदीव जैसे जगहों की यात्रा की जा सकती है। तो ये आपको याद रखना, यहाँ पे वीज़ा की आवश्यकता उतना नहीं पड़ती है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? सो 80 नंबर पे। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो वैश्विक नागरिकता और निवास सलाहकार कंपनी हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में कौन और कितने देश शीर्ष पर हैं? तो दुनिया भर में कुल छः देशों ने शीर्ष स्थान हासिल किया, जिसमें कि France, Germany, Italy, Spain, Japan और सिंगापुर शामिल हैं। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे कम शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? सो अफगानिस्तान का है। नेक्स्ट विषय है स्वच्छ सर्वेक्षण 2023। सो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 11 जनवरी 2024 को नई दिल्ली के भारत मंडपम कन्वेंशन सेंटर में केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2023 प्रदान किए। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023, सो वर्ष 2023 में स्वच्छ सर्वेक्षण का यह आठवां संस्करण लॉन्च किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 की थीम वेस्ट टू वेल्थ है। ओके, बड़े पैमाने पर नागरिक भागीदारी को प्रोत्साहित करते हुए शहरों को शहरी स्वच्छता की स्थिति में सुधार करने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु एक प्रतिस्पर्धी ढांचे के रूप में 2016 में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण की शुरुआत। याद रखना, Exam में यहाँ से भी मैटर आ सकता है। शुरुआत 2016 का है, किस मंत्रालय के तहत? तो आवास और शहरी मामलों मामलों के मंत्रालय के तहत इसका शुरुआत किया गया था। पिछले कुछ वर्षों में स्वच्छ सर्वेक्षण विश्व में सबसे बड़े शहरी स्वच्छता सर्वेक्षण के रूप में उभरा है, ये भी आपको याद रखना है। 2016 में शुरू हुए इस सर्वेक्षण में शुरुआत में केवल 73 प्रमुख शहरों को शामिल किया गया था और 2023 में यह संख्या 4477। तो याद रखना कि दो हज़ार, दो हज़ार सोलह में 73 शहर थे, वहीं 2023 में बढ़कर 4477। क्लियर। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में किसे देश के सबसे स्वच्छ शहर के रूप में चुना गया है? सो इंदौर और सूरत को संयुक्त रूप से सबसे स्वच्छ शहर के रूप में चुना गया है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में सबसे स्वच्छ राज्य के रूप में किस राज्य को सम्मानित किया गया है? सो महाराष्ट्र, ये आपको याद रखना है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों की श्रेणी में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा रहा है? सो महाराष्ट्र का सासवाद, याद रखना, महाराष्ट्र का सासवाद। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में सबसे स्वच्छ गंगा नगर के रूप में किसे चुना गया है? सो वाराणसी, उत्तर प्रदेश। अगर वन लाइनर में बस वाराणसी उत्तर प्रदेश दे दे रहा है तो बिल्कुल सही होगा। उसके साथ ही साथ याद रखना है कि उत्तर प्रदेश का वाराणसी और प्रयागराज स्वच्छ गंगा शहरों के शीर्ष दो स्थान हासिल किए हैं, तो आपको याद रखना है, ठीक है, कि अगर स्वच्छ गंगा शहर का नाम दे दिया तो वाराणसी और प्रयागराज है, अगर ऐसे नगर का दे दिया तो वाराणसी है, ठीक है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का थीम क्या था? सो वेस्ट टू वेल्थ। सबसे स्वच्छ राजधानी सो भोपाल, मध्य प्रदेश का सबसे स्वच्छ राजधानी के रूप में चुना गया है। ओके, सो एवरीवन प्लीज़ छोटा सा शॉर्ट नोट इसको बनाइए और फिर मिलते हैं अगले सेगमेंट। तो थैंक यू सो मच, धन्यवाद।